आज हमने दुआ किया या अल्ला अधिक अहमत की सहाद़ को कबूल फर्माः अधिक अहमत की जिस तरह से पुलिस का स्टडी में सरयाम गोली मार कर हत्या कर दे गई थी यह मामला पूत पकरता जा रहा है जहां बड़े-बड़े राजनेता उने इसकी गोर निंदा की है, कड़ी शब्दों में निंदा की है वही आज जुमे के नमाज के बाद पटना में इसका विरोथ किया गया आपको बता दें कि जुमे के नमास के बाद मुस्लिम समुदाय के लोग सड़ा खरूतरे और शहीद अतिक अहमद अमर रहे के नारे लगाते रहे उन्होंने कहा कि इसमें साजिश के तहत मरवा दिया गया है तो ये एक बहुत बड़ा आरोप है जो लगतार लगते आ रहा है क कही न कहीं उत्तर परदेश सरकार पर ये गंबीर आरोप लग रहा है अभी कुछ दिन पहले मुकेश शहनी ने भी कहा था कि महा जंगल राज है इस तरह से तमाम नेता भी सवाल उठाते रहे हैं लेकिन आज पटना में जुमे के नमास के बाद जो मुस्लिम समुदाय के ल तेजिश के जुदे मुदाय में जुमे का जिए अज हमने दुआ किया लाओ आधिक अभब के अद्आग तक ऑब लगदाध में वोरी तरह से ब्राइबवे में मारा गया योगी फरकार ने उनको प्राइबवे में मरवाया इस वे को मिद्गिया सरकार पोलिस सब का हाथस को मरवा कि अब अब ओने में अब अब कि शहाद़त हुआ कि इस देख दिल्कों शहीद अक्रिक सरकार पुलिस ने मरवाया, वो सहीद है, पूरे दुनिया के मुसल्मानों के नदर में वो शहीद हो गया मेरा नाम रईस कफनभी है गलत काम किया है तो कोट है, कोट भी जिम्मेवार है, कोट ने रिमांड दिया था पूलिस ने कोट में लिख के दिया था, उनकी सुरक्षा का जिम्मेवारी लिया था कोट भी जिम्मेवार है, उनको सजा होता भास ही पचला दिया जाता हम लोग कुछ नहीं बोलते हैं